नमो बुद्धाय, स्वागत है आपका बुद्धा टीचिंग्स चैनल में। आज मैं बात करने, मैं अभिनव आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ जो buddhism के अलग-अलग ट्रेडिशंस या अलग-अलग स्कूल्स जो हैं उसका एक ओवरव्यू मैं देने वाला हूँ, ठीक है। देखो, एक चीज़ हम क्लियर समझते हैं कि बुद्ध के, बुद्ध, बुद्ध ने क्या किया, जब एनलाइटनमेंट होने के बाद वो, जब उनका निर्वाण, उनको एनलाइटनमेंट हुआ, तब उसके बाद वो ट्रैवल किए 45 इयर्स तक, वो घूमते रहे अलग-अलग जगह और लोगों को प्रवचन देते गए, बिकॉज उनको, उन लोगों को एनलाइटन करना था, ठीक है। तो बुद्ध ने कोई ऐसा कोई, कोई ट्रेडिशंस नहीं बनाए थे, बट जो बाकी उनके निर्वाण के बाद जो अलग-अलग लोग थे उन्होंने उनके ट्रेडिशन को समझने के लिए, अलग-अलग अपने तरीके से समझने के लिए वो ट्रेडिशंस बनाए। और एक्चुअली बुद्ध के टीचिंग्स जहाँ-जहाँ गए वहाँ के जो लोकल कस्टम्स और ट्रेडिशन से एसिमिलेट होने, होने में भी ये ये ट्रेडिशंस बन गए, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ समझने की ये है कि सबसे बड़ा ये जो कन्फ्यूजन है उसको क्लियर करते हैं कि बुद्ध के अलग-अलग ट्रेडिशंस मतलब अलग-अलग पाथ्स नहीं। अगर आप देखोगे बुद्ध की टीचिंग वही है। बुद्ध की सबसे कोर टीचिंग क्या है? फोर नोबल ट्रूथ्स, चार आर्य सत्य और noble eight fold, eight fold path, अष्टांग मार्ग जिसको बोलते हैं हिंदी में, ये उनकी कोर टीचिंग है। तो सारे जो ट्रेडिशंस है ना, ये सब कनेक्ट है, ये वापस आ जाते हैं उसी टीचिंग पे। तो कहीं पे कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। कॉन्फ्लिक्ट क्या कौन क्रिएट करते हैं? इंसान क्रिएट करते हैं, ठीक है। वो अपने माइंड में, माइंड, उनके माइंड में जो क्लेश जिसको बोलते हैं, डिफाइलमेंट्स, वो होते हैं कि मेरा मेरा ट्रेडिशन सुपीरियर है, अच्छा है, इससे जल्दी मुक्ति मिलेगी, तुम्हारा ट्रेडिशन अच्छा नहीं। ये इंसान क्रिएट करते हैं, ये ट्रेडिशंस नहीं करते, ये बुद्ध ने कभी नहीं किया, ये तो इन, इंसान क्रिएट करते हैं। तो उस पर हमको अटेंशन नहीं देना। सभी ट्रेडिशंस सही हैं, ठीक है। अगर आपको कंपेयर करना है तो कंपेयर करो और सिमिलैरिटी ढूंढो, ठीक है। और सिमिलैरिटी आप ढूंढने जाओगे तो समझ में आएगा कि सभी, सभी एक है, ठीक है। अच्छा, अभी ये एक मैंने, आ, अच्छा, आपको अगर कंफ्यूजन होता है कौन सा ट्रेडिशन फॉलो करो, बिल्कुल कंफ्यूजन मत करो। आप जो four noble truths, noble eight fold path और जो बेसिक टीचिंग्स है उससे स्टार्ट करो। मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है कि बुद्ध की शिक्षाओं को कैसे समझना स्टार्ट करें, वो आप पहले स्टार्ट करो। और जैसे जैसे आप करने लगोगे ना, आप ऑटोमेटिकली आपको गाइड किया जाएगा सही सही ट्रेडिशन जो भी आपके लिए सही हो वो फॉलो करने के लिए, ठीक है। क्योंकि हर एक इंडिविजुअल की अपनी यूनिक नीड्स होती है और हायर पावर्स, बुद्धस और बोधिसत्वस हमको हेल्प करने के लिए हैं। जब हम इस पाथ पे अपना पहला कदम लेते हैं तो हमको क्या करना है, हमको सिर्फ अपना पहला कदम लेना है उन टीचिंग्स को स्टडी करने के लिए, फिर बाकी ईजी होता जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये इंडी ये तो एक ओवरव्यू वीडियो है, एक बहुत बेसिक वीडियो मैंने बनाया है। इसमें मैं सिर्फ एक आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ ताकि आपको एक क्लैरिटी आए, आ, क्या है अलग अलग ट्रेडिशंस हैं, जैन, निचिरेन, क्या अलग है।
फिर मैं क्या करूँगा आगे जाके इंडिविजुअल जो वीडियोस बनाऊंगा इंडिविजुअल ट्रेडिशंस पे, तो मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा ये कैसे राइज हुआ, कब ओरिजिनेट हुआ, अ, कौन है इनके जिन्होंने इन, इस पे काम किया, वो सब मैं डिटेल में अलग अलग वीडियोस में डिस्कस करूँगा। ये ओवरव्यू वीडियो है। तो पहला स्टार्ट करते हैं। पहला ट्रेडिशन जो है वो है थेरवादा ट्रेडिशन, थेरवादा buddhism. ये बेसिकली इसको बोलते हैं स्कूल ऑफ एल्डर्स। तो ये सबसे अर्लीस्ट टीचिंग्स पे फोकस करता है, बहुत ही ऑर्थोडॉक्स है, सबसे ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स है। और ये generally Sri Lanka, Thailand, Myanmar, Laos, इन कंट्रीज़ में ज़्यादा चलता है, ठीक है। इसमें गोल क्या है, मैंने जब इसमें कुछ लर्निंग्स पे के बेसिस पे पॉइंट्स बनाए हैं तो मैं बोल रहा हूँ। गोल है इसका, गोल लक्ष्य है अरहत बनने का। अरहत कौन होता है? एनलाइटेंड वन, जो मुक्त है, जिस जो अपने सभी क्रेविंग्स, एवर्जन्स जो हैं, क्लेशों से मुक्त हो गया है, जैसे बुद्ध अरहत थे, ठीक है। तो अरहत बनने का गोल होता है इसमें, ठीक है। सेकंड आता है Mahayana buddhism. Mahayana buddhism actually इसको ग्रेट व्हीकल बोलते हैं। ये बुद्ध की जो नई शिक्षाएं हैं उन पे फोकस करता है। नई शिक्षाएं कौन सी? जो उन्होंने बुद्ध के टीचिंग्स को एक सर्टेन वे में इंटरप्रेट किया, ठीक है, और उसको एक्सपैंड किया उनके इंटरप्रिटेशंस को, और वो उस पर फोकस करता है। ना ये East Asia, Tibet, China, Japan, Korea, Vietnam, Mongolia, इन सब इन सब कंट्रीज़ में ज़्यादा फेमस है। फिर इसमें बेसिकली गोल होता है बोधि, जैसे थेरवादा में गोल होता है अरहत बनने का, इसमें गोल होता है बोधिसत्व बनने का। बोधिसत्व में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। बोधिसत्व को जस्ट एक ब्रीफली डिस्क्राइब करूंगा। बोधिसत्व वो बींग्स होते हैं जो निर्वाण अचीव करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। इस 31 प्लेन्स ऑफ एग्जिस्टेंस, 31 planes of existence से बाहर निकल के पूरी तरह से फ्री होने की कैपेबिलिटी रखते हैं, लेकिन वो नहीं होते हैं जब तक एक भी आत्मा अगर सफरिंग में है, दुख में है इस संसार में, तो वो उनको फ्री करने के लिए अपने अपना एनलाइटनमेंट को पोस्टपोन करते हैं। तो ये इसमें एम रहता है कि हमको कंपैशन पे बहुत फोकस है और हमको सफरिंग एलिमिनेट करनी है अपनी और पूरे जगत की, ठीक है। तो उस पर फोकस रहता है। वो ये बिलीव करते हैं कि बहुत सारे बुद्ध आए हैं और बहुत सारे बुद्ध पास में भी आए हैं, आगे भी आएंगे। हम सभी बीइंग्स में बुद्ध नेचर है, हम सभी इसी लाइफ में इनलाइटन हो सकते हैं और हम सभी बोधिसत्व के पाथ को फॉलो कर सकते हैं। अब इसमें दो स्कूल्स हैं, जेन और प्योर लैंड, ठीक है। तो जेन अभी, तो अब हम डिस्कस करते हैं जेन buddhism. जेन का बेसिकली क्या है, वो चान, चान करके चाइनीज़ में चान से ओरिजिनेट हुआ है जेन। चान चाइनीज़ में बोलते हैं, हिंदी में उसको ध्यान बोलते हैं। तो जेन फोकस करता है ध्यान पे। तो देखो क्या कॉन्सेप्ट समझो कि इवन buddhism में आप देखोगे तो बहुत सारा थ्योरी थ्योरी बहुत हो गया, ठीक है। तो जो जेन में क्या वो फोकस करते हैं कि थ्योरी पे डिस्कस नहीं करते, वो एक्चुअल प्रैक्टिकल डायरेक्ट एक्सपीरियंस जो मेडिटेशन से है ना उसी पे फोकस करते हैं। जेन is like, जेन क्या होता है, चीज़ें जो है उसे जैसे है वैसी देखना, माइंड के कॉन्सेप्ट से फ्री होना, ये बहुत ही यूनिक चीज़ है जेन, ठीक है।
आप अगर जैन के बारे में पढ़ना चाहते हो तो जैन माइंड बिगनर माइंड करके एक बुक है, जिसके मैंने कुछ दो तीन चैप्टर्स के रिव्यूज़ भी चैनल पे डाले हुए हैं, वो भी आप पढ़ सकते हो। बहुत ही बढ़िया आपको एक इंट्रोडक्शन मिलेगा जैन जैन पे, ठीक है। तो तो जैन जो है वो डायरेक्ट एक्सपीरियंस पे एम्फेसाइज करता है, मेडिटेशन पे करता है, देन सिंप्लिसिटी, सिंप्लिसिटी कोई ज़्यादा इस थ्योरी पे नहीं। और जाजेन करके उनका सीटेड मेडिटेशन प्रैक्टिस है, तो वो पूरा दिन जाजेन ही करते हैं, ठीक है, जस्ट सिटिंग मेडिटेशन जाजेन, ठीक है। देन आता है pure land Buddhism. Pure land Buddhism एक डिवोशनल टाइप का बुद्धिज्म है, ठीक है, डिवोशनल एस्पेक्ट है उसमें बुद्धिज्म में, और ज़्यादातर ईस्ट एशिया में ये है, डिवोशनल नेचर है, एंड वो फोकस करता है जो अमिताभ बुद्ध है उनके कंपैशन पे फोकस करता है। और एम होता है इनका कि हम अमिताभ जो है उनके प्योर लैंड में रीबॉर्न हो, वो रेल्म जो कि एनलाइटनमेंट के लिए कंड्यूसिव है, ठीक है। तो हम सभी एकदम से एनलाइटन तो नहीं हो सकते, लेकिन हम अपने लिए वो कंड्यूसिव कंडीशंस बना सकते हैं, वो स्थितियाँ बना सकते हैं कि हम एनलाइटनमेंट कर लें, ठीक है। तो, तो वो उनका फोकस रहता है। देन आता है थर्ड, तो फर्स्ट थेरवादा, महायान, देन वज्रयान। ये भी एक्चुअली इसको डायमंड व्हीकल बोलते हैं, ये भी एक्चुअली महायान का ही एक एक्सटेंशन है, तिब्बत में वो पाया जाता है। टिबेटन बुद्धिज्म पूरा महा वज्रयान पे बेस्ड है ना। इसमें कुछ ट्रांसफॉर्मेटिव हाई लेवल के प्रैक्टिसेस रहते हैं, कुछ विजुअलाइजेशंस, रिचुअल्स, मेडिटेशंस, मंत्रा चैंटिंग्स रहती है स्पिरिचुअल प्रैक्टिस को एक्सलरेट करने के लिए, ठीक है। तो, तो ये प्रैक्टिसेस इसमें रहती है, तिब्बत में ज़्यादातर ज़्यादातर पाया जाता है। फिर कुछ सब ट्रेडिशंस हैं जैसे सेक्युलर बुद्धिज्म। सेक्युलर बुद्धिज्म मतलब बुद्धिज्म की प्रैक्टिस करते हैं, बट कोई, अ, कोई स्ट्रॉन्ग सुपरनैचुरल एलिमेंट्स वगैरह पे फोकस नहीं करते। सिंपल जो बुद्ध की टीचिंग्स है उस पर फोकस करते हैं, प्रैक्टिकल टीचिंग्स पे, मेडिटेशन, एथिक्स और साइकोलॉजिकल हमारा सेहत, इन सब चीज़ों पे फोकस करते हैं। तो ये वेस्ट में जो लोग होते हैं उनको ये चीज़ बहुत, वेस्टर्न वेस्टर्नर्स को बहुत ज़्यादा ये चीज़ पसंद आती है, बिकॉज इसमें ऐसा नहीं है कि उनको ऐसा नहीं लगता कि हमको अपना क्रिश्चियनिटी का अपना फेथ छोड़ के करना पड़ रहा है, तो वो चीज़ उनको काफ़ी हेल्प करती है, सेक्युलर बुद्धिज़्म, ठीक है। अच्छा, बुद्धिज़्म सबसे पहले मैं बात क्लियर करता हूँ, कोई एक ऐसा अलग से कोई धर्म नहीं, बुद्धिज़्म तो एक टीचिंग्स है, तो आपको कोई ऐसा कोई धर्म कन्वर्ट करने का ज़रूरत नहीं होता है, बट फिर भी कुछ लोगों को होता है कि नहीं, तो, तो उन लोगों के लिए वो ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं सेक्युलर बुद्धिज़्म में, जो बुद्धिस्ट बुद्ध की टीचिंग्स भी फॉलो कर पा रहे हैं और कोई ऐसा भी नहीं उनको लगता है कि हम कोई अपना धर्म चेंज कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। देखो फिर आता है एंगेज बुद्धिज़्म। एंगेज बुद्धिज़्म है जिन्हों जो थिक नाट हान है, जो जैन बुद्धिस्ट मंक, मैं कितने ही वीडियो सॉरी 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 मैं जैन कितने वीडियोस के बारे में मैंने उनके बारे में रेफ़र किया है। आ, मैं एक्चुअली इस आ, जो एंगेज बुद्धिज़्म से रेजोनेट भी करता हूँ। तो जैन बुद्धिज़्म का आ, का ही एक पार्ट है एक तरह से, बट वो एंगेज बुद्धिज़्म है, मतलब बुद्ध की नॉलेज को यूज़ करना सोशल और एनवायरमेंटल एनवायरनमेंट का ध्यान रखने के लिए इश्यूज़ पे फोकस करना, पृथ्वी पे धरती का कैसे बेटर कर सके, वो क्लाइमेट चेंज के लिए वो बहुत काम करते हैं, तो उनका वो फोकस रहता है। पूरा माइंडफुलनेस ही है, पूरा जेन पे ही है, बट इंगेज्ड मतलब सोसाइटी को किस तरह से भला कर सके उस पर फोकस है। तो ये थिक नाट हान करके जो बुद्धिस्ट मंक है, वियतनाम में उन बॉर्न हुए थे, तो फिर उन्होंने वेस्ट में बहुत प्रमोट किया। माइंडफुलनेस जो वर्ड है वो बोलते हैं फादर ऑफ माइंडफुलनेस बोलते हैं जेन, वो कुछ टाइम पहले पास हुए हुए, और तो वो वो है जेन। अगर आप देखोगे तो plum village dot O R G करके वो जो community है, प्लम विलेज community, वो उन्होंने फाउंड की, तो वो है जेन एंगेज्ड buddhism. Then आता है लास्ट में डिस्कस करूंगा निशिरेन buddhism. निशिरेन buddhism एक ट्रेडिशन है जो जापान में ओरिजिनेट हुआ। निशिरेन करके एक जापानीज प्रीस्ट थे, उनके टीचिंग्स पे बेस्ड है और इसमें मंत्र चैंटिंग का बहुत ज़्यादा एम्फेसिस है। नम नम म्योहो रेंगे हो क्यो, ये एक मंत्र है जिस पे वो फोकस करते हैं और ये मंत्र वो बिलीव करते हैं कि वो एनलाइटनमेंट और एम्पावरमेंट देगा, तो ये मंत्र पे उनका काफ़ी फोकस रहता है। ठीक है, तो ये सारे ट्रेडिशंस मैंने एक थोड़ा आपको ओवरव्यू दिया है ताकि आपको थोड़ा एक क्लैरिटी हो। अगेन मैं क्लियर करता हूँ, ये सभी ट्रेडिशंस बुद्ध के जो कोर टीचिंग्स पे ही फोकस करते हैं, तो there is कोई डिफरेंस नहीं है, बस उस बुद्ध के टीचिंग्स को प्रैक्टिस करने का तरीका थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है, है ना। तो जस्ट एक I hope आपको ओवरव्यू मिल गया हो। अभी मैं आगे जाके इन पे individual वीडियोस बनाऊंगा ज़्यादा क्लैरिटी के लिए। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। आपको कोई भी सवाल हो, कमेंट हो, फीडबैक हो, आप कमेंट सेक्शन यूज़ करके दे सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। नमो बुद्धाय, नमो बुद्धाय।